है। और चलिए अब आगे बढ़ रहे हैं, महाराष्ट्र की बात कर लें तो यहाँ पर सीट शेयरिंग पर सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर, महाविकास अघाड़ी के बीच भी अब फॉर्मूला तय हो गया है। शिवसेना यूबीटी 20, कांग्रेस 18 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। Sharad Pawar की बात कर ले तो 10 सीटों पर वो चुनाव लड़ेंगे। वंचित बहुजन अघाड़ी एक सीट पर चुनाव लड़ेगी। तो ये फॉर्मूला जो है सीट शेयरिंग का महाविकास अघाड़ी महाराष्ट्र में विपक्षी गठबंधन INDIA का। विनोद जगदाले मेरे साथ जुड़ रहे हैं मुंबई से। विनोद, जो ये सीट शेयरिंग हुई है किस तरह से आप इसे देख रहे हैं? हालांकि लगभग लगभग यही फॉर्मूला सामने आ रहा था।
देखिए, लगभग पांच छह बैठकें हो चुकी है सीट शेयरिंग को लेकर महाविकास आघाड़ी के बीच। मुंबई के एक पास सितारा होटल में लगातार ये बैठक कर रहे थे, जिसमें शिवसेना यूबीटी, एनसीपी शरद गुट और कांग्रेस पार्टी के नेता थे। पहले ये दावा किया जा रहा था कि वंचित बहुजन आघाड़ी को साथ में नहीं लिया जाएगा या वो साथ नहीं आएंगे, लेकिन आखिरकार Sharad Pawar और Uddhav Thackeray ने कांग्रेस का, अ, मन परावर्तित करने का प्रयास वहां पर किया और वंचित बहुजन आघाड़ी को चर्चा के लिए बुलाया। शुरुआत में वंचित बहुजन आघाड़ी ने 27 सीट मांगी थी, जो असंभव था, लेकिन उन्होंने कहा था कि हम चर्चा के लिए तैयार हैं। लेकिन अब यहां तक जो जानकारी सूत्रों के हवाले से मिली है, दूसरा बड़ा राज्य है देश का उत्तर प्रदेश के बाद महाराष्ट्र, जिसमें लोकसभा की 48 सीटें हैं। इन 48 सीटों में बात करें तो 20 सीट Uddhav Thackeray के कोटे में जा रही है, 18 सीट पर कांग्रेस और 10 सीटों पर यहां पर एनसीपी, अ, जो है वो लड़ेगी Sharad Pawar की पार्टी। और यहां पर Uddhav Thackeray के पास जो 20 सीट है उसमें से एक सीट वो राजू शेट्टी को देंगे, वो हातकणंगले की लोकसभा सीट है। अकोला की सीट ये भी Uddhav Thackeray अपने ही कोटे से वंचित को देंगे और वंचित को और एक सीट Uddhav Thackeray ने ऑफर की है ताकि वो नाराज ना हो, गठबंधन छोड़ के ना चले जाए, चाहे वो सीट फिर दक्षिण मध्य मुंबई की क्यों ना हो, वो भी सीट वहां पर दे सकते हैं। यानी Uddhav Thackeray 17 सीटों पर लड़ेंगे, वंचित 2 सीटों पर, एक सीटों पर राजू शेट्टी की जो पार्टी है शेतकरी संगठन वो लड़ेगा और बाकी बचे जो कांग्रेस और एनसीपी के खाते में वो सीट जाने वाली है। देखिए, सबसे बड़ी बात है कि मुंबई की जो 6 लोकसभा सीट है उसमें से 4 लोकसभा सीट पर यहां पर शिवसेना ने दावा किया था और वो सीट लेने में वो वहां पर कामयाब नजर आ रहे हैं। लगातार चर्चा हो रही थी कि, अ, सी-, सीट शेयरिंग होगी कि नहीं, लेकिन आखिरकार Sharad Pawar हो या फिर, अ, अन्य कांग्रेस के नेता हो या Uddhav Thackeray हो, उन्होंने एक फॉर्मूला यहां पर इस्तेमाल किया है कि जिस चुनाव क्षेत्र में तगड़ा उम्मीदवार होगा और जिसके जीत के आसार होंगे वो चुनाव क्षेत्र उस पार्टी को दिया जाएगा।
ठीक है,
तो इसी हिसाब से अब Sharad Pawar के खाते में 10 सीटें आई है लोकसभा की। जी।
ठीक है, ठीक है विनोद, तो यहां पर भी लगभग जो है बातचीत, जो सीट शेयरिंग को लेकर फॉर्मूला है वो तय हो गया है, औपचारिक घोषणा होना बाकी।